आज ती बेवर्ष पहला पारडी नी एक नमांकित स्कूल ना शिक्षक पर पोता ने ज पुत्री पर दुशकर्म आचरवानो आरोप लगावा मा आवि होतो ते समय पिता पुत्री ना संबंदोने लजावता किस्सा है समगर पंथक मा भारे चर्चापन जगावे दी जेनों कोट मा बेवर्ष सुधी केस चालिया बाद आजे पुत्री द्वारा दुशकर्म नो आरोप लगावी ने जेल मा धके लाएला पिता ने निर्दोष जाहर करवा मा आवि होतो परन्तु बेवर्ष सुधी शारेरीक और मांसी की आतना भोगव्याबाद निर्दोष साबित थे ने बाहर निकेलो पिता एकदम भांगी पड़ी होतो अने कोट ना पार्किंग मा ज्या सुधी मीडिया न आवे तेनू साचो बयान जनता सुधी न पहुंचे त्या सुधी ती कोट ने बाहर न जवानी जित पकडिरे नीचेज सुई गए होतो जे बात पोलिसे मीडिया ने बुलावता निर्दोष जाहर थेला शिक्षक बलराम समर्थे मीडिया समख्रचला बेवर्श दर्म्यान सगी पुत्री पर दुष्ट कर्मना लगावेला जुटा आरोप सर भोगवेला त्रास अने संतापनी आपवीती समढ़ावी हती कानून पर विश्वास जगावती चाइल्ड वेलफेर एवी तथा कथीत संस्ताना नामे शोशन करती एक सामान्य व्यक्तिनों आखो जीवन बरबाद करी नाखती आने रुदाय ने जकजोरी देती आग कहानी नी विगत एवी छे के आज थी बेवर्श पहला एटले के आठ जुलाईना रोज पाड़ी नी नामंकित स्कूल मा शिक्षक तरीके फरज बजावता बलराम समर्थ पर तेनी चवद वर्ष नी दिक्री ए शारिरिक छेडचाड बाद पिताय तरनेक वार दुशकर्म कर्यानों आरोप लगावी ने 1098 पर कॉल करी मदत मांग वाम आवी हती बलरामनी पुत्री ए परिवारना सभ्योसुई गया बाद तेनों पिता दिक्री साते हवस संतिष्टों होवानों खोटों आक्षेप लगावता 1098 नी टीमें बलरामना घरे पहुंची ने ततकालिक काड़े वाही हाथ धरी हती आने पुत्री नों कबजो जोके ते समय बलरामनी दिक्री क्याम नहोए खोटा आक्षेप करी रही होवानों बधाने समझावतों रहयो परंतु तेनी कोई वात मानवा तैयार नहा दू बलराम पासे पोतानों निर्देश साबित करवानों एक पंड आधार पुरावा नहोए अने मामलों दुश्टक साथे भोजन करता बल्राम ने उठाडी ने त्याज मारवानों शरू करी दिधोतु। तेना पर्दुषकम नो केस रजिस्टर करी ने जेल मा धकेली दिधोतो। आने पोतानाज पीता पर्दुषकम नो आक्षेप लगावनार पुत्री ने धरासना बाल सुरक्षाग्रों मा मोकली आपी हती। बल्राम समर्थना जनाव्या मुझप जे दिवसे आघटना बनी हती। ते दिवसे एटले के 8 जुलाई 2020 ना रोज ते तेमनी सासों ने छोडवा आनंद स्टेशने गए होतो। त्यारे तेनी गैरहाज रीमा 1098 नी टीम घरे आवी हती। अने पूत्री न से एटले के 9 जुलाई ए घरे आवे होतो। जो के त्या सुधी 1098 ने टीमना सोनल सोलंकी आने मंजुबैन सहित नी महिला मंडर नी टीम बल्राम नी पूत्री ने उठा भणावी ने घरे थी वलसाड लई गया हता। जरी पाचार बल्राम पर तेनी कार लईने वलसाड जो के बल्राम नी पत्नी तेनी मोटी पूत्री आने तेनों पूत्र पन हाजर हता। आवी शके अने हवे तमारों फेसलों कोट मार्स थसे एवो उद्धत जवाब आपयो होतो बल्राम जेल गया बात चार माईना सुधी बल्राम नी पूत्री ने धरासना मा राखवा मा आवी हती बल्राम ना परिवारे चायल्ड वेलफेर कमिटी पासे तेमनी पूत्री नो हव आवी हती परन्तु जेम जेम केस आगड़ चालियो तेम तेम महिला मंडरनी कमिटी ने आखो मामलों हाथ मा थी सरकी रहियो छे तेम लाखता तेमने आखा केस मा थी साफ पाक निकलवाना प्रयासों शरू करू दिधाता एक समय सगीर पूत्री ने पिता विरुद भड़का आवी ने आखा परिवार ने जबर्बाद करी नाखवा पर उतारू थैली महिला सुरक्षानी आ जंडा वर्दार टी में एज बल्रामनी पूत्री ने तेना हार पड छोड़ी मुकी हती चाइल्ड वेलफेर नी आ निरलज कामगीरी ना पगले एक जूता केसमा पीता जेल मा सड़ी रही होतो औने पूत्री नू जीवन बरबाद थै रही होतो आवी विकट परिस्तिती मा पन चाइल्ड वेलफेर कमिटी नी चेर्मेन सोनल सोलंकी अने मंजुबेन बल्रामना परिवारना तमाम सब्योंने फोन करी करीने जणावी रही हती के बल्राम पर पुत्री साते दुशकर्म आचरवानों केस कोर्ट मा साबित थाई गयो छे पेपर मा प्रसिदत था जेलना कैदियो अकबार मा एस समाचार अन्य कैदियोंने बतावीने तेनी मजाक उडवता हता जेलना कैदियो द्वारा तेना ज जेज चेसनी चार्ट सीट मा क्याक पुत्री पर दुशकर्म आचर यानो उलेक नह तो ते केस मा बेवर सुधी लगातार पुत्री पर दुश्कर्म करतो हुवानी अफवा उडवा मा आवती हती आम बल्रामे लगातार बेवर सुधी जेल मा अने जेल नी बाहर बैज़ती अने लांचन नो भोग बनवो पड़ियोतू बल्रामनी दरपकड बाद तेनी पत्नी पुत्र नी मोटी पुत्री चार मैना सुधी धरासनाना धक्का खाता रहियाता तेम छता तेमने तेनी पुत्री नो कबजो सोपवा मा न आवियो आसा ते बल्डराम एक मात्र घर मा कमावनार व्यक्ती होई तेने जेल थैयाबाद घर नी आर्थिक हालत कफोडी बनता बल्डराम ना परिवारे पाड़ी छोडी ने बनारस पोताना वतन चाली जेवू पड़ी होतु वधो मां बल्डराम में जनावियू के जो चाइडल लाइन वेलफर नी टीम चेर्मेन सोनल सोलंकी अने मनजुबेने आखा गाम मां फोन करी-करी ने जनावियो तो के बल्डराम नो केस कोट मां साबित थाई चुकियो छे तो पछी तेने कोट मां केम पुरावा नो आपया आने शाकारने बेवर सुधी तेने निर्दोष होवा चेता जेल नी पीडा सहन करवी पड़ी ए बदो तो ठीक सामे पक्ष द्वारा बल्डराम नी पूतरी के जने फरियादी बनावा मां आवी अती तेने आज सुधी कोट मां तेना विरुद एक पन आरोप साबित केम न थी थयो कारण के चाइल्ड वेलफेर पासे बल्डराम विरुद दुषकर में साबित करी शके तेवों एक पन साक्षी के साबित ही के पूरावा नो हतो आजे बेवर्ष बात कोटे बल्डराम ने निर्दोष छोड़े परन्तु तेने आवातनों दुख छे के जे क्रुत्य तेने नथी करियो तेना माटे तेने बेवर्ष दी जिल्लत सैवी पड़ी हती तो हवे जो निर्दोष चाबित थयो छे तो तेने जे बेवर्ष दी भोगव्यों और गुमाव्यों तेना माटे जे लोको जवाबदार तेमने क्यारे सजा मरशे जेल जवाब पहला बल्डराम समर्थ पाड़े नी नामंकित स्कूल मां शिक्षक तरीके फरज बजावता हता जा तेमनों दोड़े लागती पन वधू पबार हतो परन्तु पुत्री पर दुश्कर्म ना आरोप लागया बाद तेमनी नोकरी छुटी गई हती औने जे बदनामी मली ते अलग थी निर्दोश चुटेल बलडराम नो एकज़ प्रश्न छे के बे वर्ष मा तेनु जे सन्मान गयू छे तेने कोण केवी रिते पाच्छु मां छे जीवन भर पुराई नहीं तेवी जेक्षती थाई छे तेनी पूर्ती क्यारे थाशे पूत्री पर दुश्कर्बना आरोप सर बे वर्ष जेल मा गुजार याने निर्दोश थया बाद पन आ आरोप साथे ते समाज मा शू मोडू लईने फर्शे आने तेना कार ने तेनी जे स्कूल नी बदनामी थाई छे तेनु सन्मान कोण कर्शे बल्रामना जनावया मुजब तेनी साथे जे थयू ते थयू पन जाहेर जनता सुधी एवात पहुंची विजोई ये के चाइल्ड वेलफेर जेवी संस्ता ओपन चाइल्ड हेल्प ने महीला सुरक्षा नामे केटलो मोटो अनर्थ शर्ची शकाई छे मात्र अहंकार ने त्रुप्त करवानिया आग मा एक व्यक्तिनी आखी जिन्दिगे अने तेनो आखोप परिवार बरबात थाई शके छे आजे बेवर्ष बात पन आखा केस नू दूद नू दूद अने पाने नू पानी थाई गयो छे कोटे तमाम आधार पुरावोने आधारे बलराम समर्थ ने निर्दोष जाहर करियो छे पना बेवर्ष दर्म्यान परिवार ने समाज मा बलरामनी आबरुना जे धजागरा उड़िया आने पूत्री पर दुष्टकर्म नू जे लांचन लाग्यो ते क्यारे धुवाई तिम न थी निर्दोष साबित है या बाद पर ना तथा कथित समाज तेने एक आरोपी ना रूप माज़े जोशे लेकिन जब उनकी स्वार्व पूर्टी हो गई केस बिगड़ गया सोचा कि अब मेंजी पदोनेती हो जाएगी तब उसको फिर दर भटकने के लिए बेटी को छोड़ दिया यह कहां का इंसाब उसको मिला फिर उसकी सिक्षा कहां गई चार महीने दर को पढ़ाया आपके पती पर आपके चिता पर आपके जमाई पर बलतकार के अरूप साबित हो गए हैं कि फोन करके समको मानसिक प्रास दी साहर मुझे इंसाफ नहीं मिला इस दोस्त यदि जिस 1098 वालों ने फोन करके मेरे सभी पुटुम्गों को बताया कि मैं बलतकारी सिध हो गया हू तो फिर उसने साबित क्यों किया कोट में यहां तक कि जो फर्यादी इसको मेरी बेटी को बना आया कोट में आज तक मेरे सामने प्रस्तुत नहीं किया और नहीं उसको जिससे मुझ पर आरूप लगाया उसको नियालाय में नियाय मूटी के सामने मुझ पर आरूप लगाना आज जो निर्दोस्ट छोड़ है वो ही तो मुझे सबसे बड़ा कष्ट है मुझे निर्देश नहीं छोड़ना है मुझे इनसाफ इस घटना कारण मेरी देर लाग रुपे पराड थी मैं प्रोफेसर था वो चली गई बदनामी अलग से हुई तो ये बात भारत की जंता तक आप लोग पहुंचाईए ताकि मेरी तो बजनानी हो गई आगे किसी के गिरेबान पर हाथ जालने से पहले ये 1098 बाले या कोई अन स्वाव बार सोचे जब गिरबतार करने के लिए वार्डे पुलिस मुझे पर आये तो तावा टोर मारना क्यों शुरू किया उनसे सबाल क टीजिये कि मालना क्यों शुरू किया जो कि में उसे में अपनी पतनी अपनी बड़ी बेटी और बेटा केसाद भोजन करने के लिए बैठा था मढ़ी मरी मेरी पतनी मरी बड़ी बेटी और बेटा चार महीं तक जब तक मैरी वेट इसके तक एरी जगर गया धरासना जाते जब उनको खाने पीने किनोकरी तुमाई करता था सब को चला गया तो बोलोन अपने ने टिपलिस जाना परा बना रस अब ही मेरे एक ही मांग है सीधा सिधा मांग है कि जो सम्मान मान सम्मान मेरा गया है वो मुझे कैसे वापस मिलेगा जो छती मेरी हुई है